हेलो बच्चों, welcome back to Drishya's online Gurukul. इस वीडियो में हम साइंस जूनियर लेवल का जो पेपर डिस्कस कर रहे हैं उसका PART 3 डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। इसमें देखिए, इस क्वेश्चन में मानव की आहार नाल के विभिन्न भागों का सही क्रम ज्ञात कीजिए। तो आहार नाल का जो सबसे पहला होता है वो मुख, मुख ही होता है, ये सभी में है, ठीक। दूसरा क्या होता है, अगर देखें, पहला तो मुख हो गया, दूसरा क्या हो गया, ग्रसनी हो गया या सिंपली ग्रसिका हो गया। दूसरा क्या है, ग्रसिका, तो सी इसमें सही है। एक चीज और देख लीजिए, ग्रसिका के बाद क्या आएगा, आमाशय आएगा। आमाशय, ये जिसको आप पेट बोलते हो, ये पेट है। अब ये आमाशय आ गया, आमाशय के बाद क्षुद्रांत, क्षुद्रांत मतलब छोटी आंत, छोटी आंत आ गया, और फिर उसके बाद बड़ी आंत, ठीक है, फिर बृहदांत है, ठीक है, और उसके बाद क्या आ जाता है, ये देखिए बृहदांत। बृहदांत के कई सारे पार्ट हैं, ये वाला तुम्हारा बृहदांत है, ठीक है, ये जो है ये बृहदांत है, और ये जो है ये क्या है, ये तुम्हारी छोटी आंत है, क्षुद्रांत है, जो अंदर की तरफ है। तो इस तरीके से आप समझ गए होंगे कि आहार नाल का जो स्टार्टिंग से मुंह से लेके चलते हैं और बृहदांत तक पहुंचते हैं, ठीक है। बृहदांत के बाद अगर देखें तो मलाशय आ जाता है। बृहदांत के बाद भी अगर हम देखें तो उसमें मलाशय आ जाता है, मलाशय के बाद गुदा होता है, जिसके थ्रू जो है अवशिष्ट पदार्थ बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान में आ गया होगा, मुंह, सबसे पहले मुंह आएगा, फिर ग्रसिका, ठीक है, फिर आमाशय, फिर क्षुद्रांत, फिर आपका बृहदांत, फिर क्या आएगा, मलाशय आएगा, फिर बाद में गुदा आएगा, ठीक है। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। हाँ, इसको देखिए, भौतिक के कड़े रूप में संरक्षित संरचित पाठ को यदि थोड़े लचीलेपन के साथ पढ़ाया जाता है तो यह विद्यार्थियों यह उस विद्यार्थी के सीखने के लिए सबसे उपयुक्त होगा जिसकी बुद्धि लब्ध।
पचासी है। इसका मतलब क्या हुआ कि एक चीज देखिए, कोई एक कड़े रूप से संरचित पाठ है तो उसको थोड़ा लचीलेपन से अगर पढ़ाया जाए तो जो एवरेज छात्र है, जो थोड़ी सी मंद बुद्धि के छात्र हैं, वो ज्यादा आसानी से उसको समझ लेंगे, तो उसके लिए उपयुक्त होगा जिसकी बुद्धि लब्धि क्या है, पचासी है। क्योंकि जो मंद बुद्धि के बालक होते हैं उनकी बुद्धि लब्धि कितनी होती है, ऐसे विद्यार्थियों की बुद्धि लब्धि जो है पचासी के आसपास होती है। तो इसका आंसर जो सही है, answer A is the correct answer. आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। निम्न में से कौन सा विषमांगी मिश्रण है? निम्न में से कौन सा विषमांगी मिश्रण है? तो आपको पता ही है आयोडीन युक्त नमक। आयोडीन युक्त नमक क्या है? एक विषमांगी मिश्रण है। एक या एक से अधिक यौगिकों के मिश्रण को विषमांगी मिश्रण कहते हैं। एक या एक से अधिक यौगिकों के मिश्रण को विषमांगी मिश्रण कहते हैं। अतः आयोडीन युक्त नमक एक विषमांगी मिश्रण है। इसमें आयोडीन लवण तथा NaCl का मिश्रण होता है। ठीक है, आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो इसका आंसर, विषमांगी मिश्रण का आंसर कौन सा होगा? आयोडीन और नमक, दो या दो से अधिक यौगिक होते हैं इसमें। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। इसमें देखिए भूतापीय ऊर्जा। भूतापीय ऊर्जा एक क्या है? एक वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत है। इस ऊर्जा के लिए सर्वाधिक संभाव्य क्षेत्र वे हैं। कहाँ होता है भूतापीय ऊर्जा? कहाँ होती है? जहां कुछ भूताप मतलब अंदर से पृथ्वी एक तरीके से गर्म होती है, उन स्थलों को गर्म कर देती है, वहां का पानी पूरा गर्म हो जाता है। इस तरीके से भूतापीय ऊर्जा होती है। जो भू पर, ये देखिए भू पर्पटी में तप्त स्थलों के ऊपर है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन क्या है? बी सही है। जो भूपर्पटी में तप्त स्थलों के ऊपर है वे क्षेत्र भूतापीय ऊर्जा के वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत हैं। आपने देखा भी होगा बहुत सारी जगह इस तरीके से क्या होता है कि अंदर पृथ्वी के अंदर से जो है गैस से निकलती है, गर्म लावा सा निकलता है, वो पूरा एरिया जो है जनरली ये वोल्केनोस के आसपास ही होते हैं, उधर की एरिया का ही रीजन होता है जो आपका इस तरीके से भूतापीय ऊर्जा का जो है जो है वैकल्पिक सोर्स है होते हैं। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। इसमें देखिए निम्नलिखित में से उस क्रिया को चुनिए जो संभव है। तो देखिए इसमें क्या है, संभव वो होगा जिस, देखो विस्थापन वही करता है जो ज्यादा अभिक्रियाशील है। तो इसमें देखिए अगर हम इस क्वेश्चन में देखें तो जिंक जो है तुम्हारा, जिंक ज्यादा अवक्रियाशील है आयरन के रिस्पेक्ट में, ठीक है, जिंक जो है ज्यादा अवक्रियाशील है आयरन के रिस्पेक्ट में, तो वो इसको विस्थापित कर देगा। इसी तरीके से अगर यहां देखें, इस वाले में, सी वाले में अगर आप देखिए, सी वाले में अगर देखें तो इसमें क्या है, आयरन जो तुम्हारा है, आयरन जो है कॉपर से ज्यादा अवक्रियाशील है, ठीक है, आयरन जो है कॉपर से ज्यादा अवक्रियाशील है, तो जो है ये विस्थापित हो जाएगा। तो इसमें देखिए जिंक, जिंक, जिंक जो है आयरन सल्फेट से आयरन को विस्थापित कर दे, कर सकता है, ठीक है। सेम उसी तरीके से आयरन, आयरन कॉपर सल्फेट से कॉपर को विस्थापित कर से, कर सकता है। जिंक जो है आयरन सल्फेट से आयरन को विस्थापित कर सकता है और आयरन जो है कॉपर सल्फेट से कॉपर को विस्थापित कर सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये इसका आंसर जो हुआ, आंसर जो है आपका बी हो गया, जिसका आंसर है आपका बी और सी, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। इसमें देखिए कुछ डायनासोरों के पर थे, यद्यपि वे उड़ नहीं पाते थे, ठीक है, परंतु पक्षियों के पर होते हैं जो उड़ने में उनकी सहायता करते हैं। विकास के संदर्भ में इसका अर्थ क्या है? देखिए डायनासोर के पर थे पर वो उड़ नहीं पाते थे, पक्षियों के पर हैं बट वे उड़ पाते हैं। ये जो है समजात अंग बोलते हैं, इस तरीके के अंग को समजात अंग बोलते हैं, जिनके कार्य, जिनका स्ट्रक्चर तो एक तरीके से है, पंख सा ही है, बट वो कार्य अलग-अलग हैं, तो इनको क्या बोलते हैं हम लोग, समजात अंग बोलते हैं, ठीक है। विकास के संदर्भ में इनको समजात अंग बोलते हैं। दोनों ही जीवों पर समजात अंग हैं। समजात अंग ऐसे अंग, अंग हैं जो रचना एवं उत्पत्ति में समान होते हैं परंतु कार्य में भिन्न होते हैं, समजात अंग कहलाते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, ठीक है। इसमें देखिए यद्यपि आपसे किसी भली भांति प्रकाशित पेंटिंग के प्रतिबिंब को दीवार पर प्रक्षेपित करने के लिए कहा जाए, ठीक है, यदि आपसे किसी भली भांति प्रकाशित पेंटिंग के प्रतिबिंब को दीवार पर प्रक्षेपित करने के लिए कहा जाए तो आप इस उद्देश्य के लिए निम्न प्रकाशिक युक्तियों में किसे चुनेंगे? तो इसका बेस्ट ऑप्शन कौन सा होगा? उत्तल लेंस को आप लगाएंगे ताकि प्रका-, प्रकाशिक पेंटिंग को, पेंटिंग को के प्रतिबिंब को दीवार पर प्रेक्षित करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, तो प्रतिबिंब बनाने के लिए किसी पेंटिंग की अगर आपको कहा जाए कि उस पेंटिंग का प्रतिबिंब आप दीवार पर बना दीजिए, तो उसके लिए जो प्रकाशिक लेंस आप यूज करेंगे वो कौन सा होगा? उत्तल लेंस होगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इसमें देखिए, किसी चुंबक के किसी चुंबक के लौह रेतन तथा सल्फर पाउडर के सल्फर पाउडर के मिश्रण सल्फर पाउडर के मिश्रण में फिराया गया। प्रेक्षण करने पर यह पाया गया। देखिए चुंबक है, चुंबक को लौह रेतन पे अगर फिराओगे तो चुंबक तो क्या होगा, लौह रेतन क्या होगा, वो उसमें चिपक जाएगा, उसके दोनों ध्रुवी पर चिपक जाएगा। केवल लौह रेतन ही समान रूप से चुंबक के दोनों चुंबक के दोनों ध्रुवों की ओर आकर्षित होगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि सल्फर पाउडर तो लोहे चुंबक पर नहीं चिपकेगा। किसी विद्युत किसी चुंबक के लौह रेतन तथा सल्फर पाउडर के मिश्रण में फिराया जाता है तो केवल लौह रेतन ही समान रूप से चुंबक के दोनों ध्रुवों की ओर आकर्षित होगा। तो इसका आंसर कौन सा हुआ? इसका आंसर ए जो है, ए आपका करेक्ट आंसर है। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। इस क्वेश्चन में देखिए, नीचे दी गई सारणी में किसी यात्रा के विभिन्न समयों पर ओडोमीटर के पाठ्यांक दिए गए हैं। ठीक है, विभिन्न समयों पर ओडोमीटर के पाठ्यांक दिए गए हैं। समय दिया है आठ, साढ़े आठ, नौ, साढ़े नौ, दस बज के दस मिनट। तो वाहन की प्रति मीटर, वाहन की मीटर पर सेकंड में चाल ज्ञात कीजिए। तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। अब ये चीज देखिए, दूरी बटे समय, अगर हम सिर्फ देखो सही चीज तो ये है कि इसका अगर हमको निकालना है तो हमको निकालना चाहिए इसका औसत औसत चाल। औसत चाल बराबर क्या होता है, कुल दूरी कुल दूरी बटे कुल समय। ठीक है, ये है इसका औसत चाल। बट अगर समयांतराल जो इसमें क्या है, समयांतराल अगर इक्वल है, जैसे कि इसमें आधा घंटा, इसमें आधा घंटा, इसमें लेकिन आधा घंटा तो नहीं है, बट इसमें जो सॉल्व किया गया है इसी बेसिस पर किया गया है, क्योंकि इस इसमें जो है क्या किया गया, इसमें आधे घंटे को कंसीडर किया और आधे घंटे में आधे घंटे में 18 किलोमीटर को कंसीडर कर लिया। बट लास्ट का अगर हम टाइम देखें, ये वाला टाइम देखें तो ये टाइम कितना बैठ रहा है, 9:30 से लेके 10:10, ये 40 मिनट का टाइम बैठ रहा है। तो अगर इस ड्यूरेशन में निकालेंगे तो उसमें तो स्पीड अलग आएगी। तो ये जो है इस तरीके से सॉल्व करेंगे तो ये रॉन्ग हो जाएगा। तो हमें सबसे बेस्ट ऑप्शन जो होना चाहिए, ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, ये तब सही होगा, ये सोल्यूशन तभी सही होगा जब ये जो है दस दस ना होके ये दस ब, दस बजे हो। दस बजे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, दस बजे हो तो ये सोल्यूशन सही होगा, क्योंकि टाइम इंटरवल सब में बराबर है और जो डिस्टेंस है इन दो दोनों के बीच वो भी सब में इक्वल है, सेम डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, ठीक है, तब ये क्वेश्चन सही होगा। बाकी अगर डिस्टेंस डिस्टेंस और टाइम में डिफरेंस है तो बेस्ट ऑप्शन यही होगा कि आप कुल दूरी बटे कुल समय करें। तो कुल समय, कुल दूरी पहले मैं निकाल रहा हूं, कुल दूरी कितना हो गया 6712 माइनस कितना हो गया, स्टार्टिंग का पाठ्यांक क्या था 6640 बटे समय देखिए, समय कितना है 10 बजे, 8 से लेके 10, तो मतलब 10 माइनस दो, 10 माइनस आठ बेसिकली, यस। अब आगे देखिए, घटा दीजिए, दो, दो में जीरो गए दो, ठीक। अब ये ग्यारह, ग्यारह में चार गए सात, ठीक, यहाँ क्या बचा छह, छह में से जीरो गए, इतना हो गया, बटे आ, ये नीचे आकर दो हो गया, बहत्तर बटे दो हो गया। अब देखिए बहत्तर बटे दो, अब इससे क्या होगा, अब एक चीज देखिए, ये किसमें है, चाल आपको किसमें चाहिए, मीटर पर सेकंड में चाहिए। ये है, ये बहत्तर जो आया है वो किलोमीटर है, तो इसमें क्या करोगे, एक हजार से गुणा कर दोगे बटे, ये देखिए नीचे का जो वैल्यू आई ये दो घंटे हैं, एक घंटे में कितना होता है साठ मिनट होता है और हर मिनट में साठ सेकंड होता है, तो साठ गुणे साठ कर दीजिए, ठीक है। तो ये दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल आउट हो गया, ठीक।
छह छंग क्या होता है, छत्तीस होता है, और छत्तीस दूना क्या होता है, बहत्तर होता है, छत्तीस दूना बहत्तर होता है। अब देखिए अब ऊपर कितना हो गया, बीस बटे दो। तो इस तरीके से देखिए यहां आया दो, दो एक नम दो, दो दहम बीस, इस तरीके से आया दस मीटर पर दस मीटर पर सेकंड। ठीक, तो आंसर आपका कौन सा होना चाहिए, आंसर सी होगा, जिसमें आया आपका दस मीटर पर सेकंड। ठीक है, लेकिन ये तब आएगा आपका जब इसमें टाइम को आप दस बजे कंसीडर करेंगे, ना ना कि दस बज के दस मिनट। ठीक है, तो बेस्ट ऑप्शन यही है। जैसे इसमें इन्होंने सॉल्व किया, क्या किया इन्होंने, सिर्फ ये डिस्टेंस कवर इस, इसको कंसीडर कर लिया और इस इतनी दूरी को ले लिया, तो इससे जो है एक्यूरेट आंसर नहीं मिलेगा। ये क्वेश्चन आपका रॉन्ग भी हो सकता है इस तरीके से क्वेश्चन को अगर सॉल्व करते हैं। बाकी आप समझ सकते हैं कि आपको बेस्ट मेथड क्या लग रहा है, आप अपने हिसाब से सॉल्व कर सकते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। ठीक है, तो इसमें देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से तीन धातुओं के ऐसे समूह को चुनिए, निम्नलिखित में से तीन धातुओं के ऐसे समूह को चुनिए जो मुक्त अवस्था में पाई जाती है। मुक्त अवस्था में क्या पाई जाती है? मुक्त अवस्था में आपको जो मिलता है वो सिल्वर है, गोल्ड है और प्लेटिनम है। ये मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं। सिल्वर, गोल्ड और प्लेटिनम मुक्त अवस्था में पाई जाने वाली धातुएं हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमने पूरा का पूरा पेपर कवर कर लिया। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है, हमारे चैनल के कंटेंट आपको अच्छे लग रहे हैं, किसी भी तरीके से बेनिफिशियल है, या कोई आपका फ्रेंड इस तरीके से आ, के एग्जाम की तैयारी कर रहा है, तो आप उसके पास भी शेयर कर सकते हैं और हमारे साथ बने रहिए। Thank you.